हेलो दोस्तों, अभी अभी सभी Bank ग्राहकों के लिए एक बड़ी खबर निकल के आ रही है। ये बिल्कुल ताज़ा अपडेट latest news है। आपका खाता चाहे SBI में हो, pnb में हो या आईसीआई में हो या एचडीएफसी में हो, चाहे आपका किसी भी Bank में खाता हो, सभी Bank ग्राहकों के लिए सरकार की तरफ से बड़ा अलर्ट आया है। तो चलिए आपको फटाफट से बताते हैं कि वो ताज़ा अपडेट क्या है जो कि सभी Bank ग्राहकों के लिए आया है। तो दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा भी मत भगाना और पूरा आखिर तक जरूर देखना। अगर आप वीडियो को भगा देंगे तो आप कोई जरूरी जानकारी मिस कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। और दोस्तों जो लोग वीडियो को डिसलाइक करते हैं, अनलाइक करते हैं, उन लोगों से मेरी गुजारिश है कि वो लोग वीडियो को डिसलाइक करने से पहले वीडियो में क्या गलती हुई है उसे जरूर बताएं ताकि मैं उसमें सुधार कर सकूं। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, अगर कोई डिसलाइक कर देता है तो बहुत दुख होता है। तो चलिए दोस्तों आपको फटाफट से बताते हैं वो ताजा अपडेट latest news सभी Bank ग्राहकों के लिए क्या चीज आई है। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं अमर उजाला पर यह बिल्कुल ताजा अपडेट लगाया गया है कि पूरे पांच दिन तक बंद रहेंगे Bank, एटीएम के भी भरोसे ना रहें। जी हां दोस्तों, पूरे पांच दिन तक Bank बंद रहेंगे। सरकार की तरफ से सभी Bank यूजर के लिए ये बड़ा अलर्ट जारी किया गया है। और साथ ही और भी जरूरी बातें हैं जो हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों हम कोई भी news आपको बताते हैं तो वो यहां वहां की नहीं होती, बल्कि हम पूरा बताते हैं कि उसका सोर्स क्या है, वो कहां से आया है। और दोस्तों साथ ही आप हमें इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका खाता किस Bank में है, ताकि उस Bank की भी जो बड़ी बड़ी खबरें आए वो हम आपको बता सकें। दोस्तों अगर आपको Bank से कोई लेन देन करना है या फिर कोई अन्य काम है तो उसे जल्दी से निपटा लें। दिवाली के अवसर पर पांच दिन लगातार Bank बंद रहेंगे, इससे आपको समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए अगर आपके पास कोई भी काम है तो उसको छोड़े ना और उसे जल्द से जल्द निपटा लें, क्योंकि सात नवंबर से लेकर ग्यारह नवंबर तक लगातार पांच दिन बैंकों की छुट्टी है। वो कैसे? सात को दिवाली महापर्व है, वहीं आठ नवंबर को गोवर्धन पूजा है, नौ नवंबर को भैया दूज का त्यौहार है, जबकि दस नवंबर को इस महीने का दूसरा शनिवार है और ग्यारह नवंबर को संडे है। इस कारण पूरे पांच दिन Bank बंद रहेंगे। सभी Bank ग्राहकों के लिए सरकार की तरफ से ये बड़ा अलर्ट आया था जो कि हमने आपको बताया। और दोस्तों अगर आप दूसरे का भला चाहने वाले व्यक्ति हैं तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें और साथ ही लाइक कर दें ताकि ये बात सबको पता चल जाए। और रोजाना ही भरोसेमंद सच्ची खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल और बेल का आइकन जरूर दबाएं। Thanks for watching.